जोहार, नमस्कार। नई बुलंदी कार्यक्रम में आप तमाम दर्शकों का स्वागत है। आज हम स्मार्ट सिटी परियोजना, जो आदरणीय प्रधानमंत्री की स्वप्न योजना है, उस पर परिचर्चा के लिए उपस्थित हुए हैं। आज इस परिचर्चा में हमारे अतिथि के रूप में शामिल हो रहे हैं आदरणीय अमित कुमार जी। आप रांची स्मार्ट सिटी, जो झारखंड का की पहली स्मार्ट सिटी बनने की प्रक्रिया में है, उसके आप सीईओ हैं। अमित जी, स्मार्ट सिटी है क्या?
अब अगर मैं स्मार्ट सिटी को डिफाइन करूँ तो मैं उस रूप में कह सकता हूँ कि एक ऐसा शहर जो लोगों की सुविधाओं का बेहतर तरीके से ख्याल रखता हो और उनके जीवन की जो प्रक्रियाएँ हैं, जीवन जीने का जो स्तर है उसको बेहतर बनाने के लिए जो है वो वो तमाम सुविधाएँ उसमें हों। और जो ख़ास तौर पे नगरीय समस्याएँ हैं, ख़ास तौर अगर हम बात करें तो जो स्लम एरिया हैं, जो इंफ्रास्ट्रक्चर पे अतिरिक्त दबाव है, उन सारे समस्याओं के निराकरण के पश्चात एक ऐसे शहर की परिकल्पना की गई है जो स्टेट ऑफ आर्ट इंफ्रास्ट्रक्चर का हो, ईज ऑफ लिविंग को जो है वो प्रमोट करने वाला हो और उसके जो नागरिक हों वो इस रूप में अपने आप को एक प्राउड फील करें कि हम एक बेहतर सुनियोजित शहर के जो है वो वासी हैं। इसी परिकल्पना को ज़मीनी रूप देने के लिए ये स्मार्ट सिटी मिशन जो है वो चलाया गया है। और रांची स्मार्ट सिटी की अगर मैं बात करूँ तो रांची स्मार्ट सिटी की जो परिकल्पना की गई है वो अत्याधुनिक सोच के आधार पे जो है वो की गई है। बुनियादी रूप से रांची को एक नॉलेज हब के रूप में डेवलप करने की कार्य योजना है और यहाँ पर जितने भी प्रीमियर इंस्टीट्यूट्स हैं और different high education higher education के जो संस्थाएँ हो सकती हैं उनको यहाँ पर स्पेस जो है वो देने की बात की गई है ताकि यहाँ के छात्र छात्राओं को उनके सुनहरे भविष्य गढ़ने के लिए रांची स्मार्ट सिटी जैसे शहर जो है वो उपलब्ध हों। और सिर्फ रांची ही नहीं बल्कि आसपास के जितने भी राज्य हैं उनको भी जो है वो उनके भी शैक्षणिक जो आवश्यकताएं हैं उनको कैटर करने के लिए रांची स्मार्ट सिटी जो है वो पर्याप्त होगी। साथ ही साथ एजुकेशन के साथ साथ बेहतर आवासीय सुविधाओं को विकसित करना, इंफ्रास्ट्रक्चर के जो है वो state of the art infrastructure develop करना और जो आधुनिक नगरीय जीवन है उसको एक साकार रूप देने की कोशिश इस रांची स्मार्ट सिटी के माध्यम से की गई है।
अमित जी, सबसे बड़ी बात क्या होती है स्मार्ट सिटी में, तो परिकल्पना तो हो गई,
राष्ट्रीय स्तर पर जो राष्ट्र का जो राष्ट्र निर्माण में स्मार्ट सिटी की क्या भूमिका होने वाली है?
देखिए, अभी अगर हम कहें तो भारत गाँवों का देश है, लेकिन जैसे जैसे विकास जो है वो प्रक्रिया आगे बढ़ रही है, नगरीकरण एक स्वाभाविक प्रक्रिया है और इस नगरीकरण की प्रक्रिया के कारण से शहरों पर जो है वो शहरीय सुविधाओं पर अतिरिक्त दबाव जो है वो रहता है। उस दबाव को कम करने के लिए और नागरीय जीवन को सुगम बनाने के लिए रांची स्मार्ट सिटी की जो परिकल्पना की गई है, और जैसा कि आपने बताया कि अगर हम राष्ट्रीय स्तर पे बात करें, राष्ट्रीय परिदृश्य पे बात करें, तो देश के सौ ऐसे शहर हैं जिनको स्मार्ट सिटी मिशन के अंतर्गत चयनित किया गया है और रांची उनमें से एक है। ये रांची स्मार्ट सिटी को ये जो उपलब्धि हासिल हुई है वो इसके कॉम्पिटेंस के आधार पे हुई है, क्योंकि केंद्र सरकार द्वारा जब शहरों का चयन किया गया तो, तो आपसी प्रतिस्पर्धा के आधार पे इसका चयन किया गया है। रांची उसमें जो है वो सफल रही है अपना स्थान बनाने में। अब उसके सामने ये चुनौती है कि हम आगे आने वाले दिनों में, क्योंकि सौ शहरों में 98 ऐसे शहर हैं जो रेट्रोफिकेशन का काम हो रहा है वहाँ पे, जो ब्राउनफील्ड डेवलपमेंट के काम हो रहे हैं, जो शहरीय सुविधाएँ हैं उनको और थोड़ा बेहतर बनाने की कोशिश जो है वो की जा रही है। जबकि इसके उलट रांची स्मार्ट सिटी एक ग्रीनफील्ड प्रोजेक्ट है और इस ग्रीनफील्ड प्रोजेक्ट के अंतर्गत छह सौ छप्पन एकड़ ज़मीन में एक नई जो है वो इंफ्रास्ट्रक्चर के साथ, नए कॉन्सेप्ट के साथ जो है वो इस शहर को बसाने की कोशिश की जा रही है।
माने कुल मिलाकर के जो रांची स्मार्ट सिटी है वो देश के अन्य स्मार्ट सिटी से थोड़ा सा भिन्न है।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो जरा कैसे भिन्न है ये?
जैसा मैंने पहले भी एक्सप्लेन किया कि अन्य शहरों में जो भी इनिशिएटिव लिए जा रहे हैं वो रेट्रोफिकेशन के हैं। ऑलरेडी शहर विकसित हैं, उनके सड़कों को चौड़ीकरण करना, जो स्मार्ट टेक्नोलॉजीज हैं उनको इंट्रोड्यूस करते हुए जो है वो लोगों के जीवन को सुगम बनाने की कोशिश की जा रही है। जबकि इसके उलट रांची स्मार्ट सिटी को बिल्कुल जो है वो ग्रीनफील्ड प्रोजेक्ट के रूप में डेवलप किया जा रहा है। इसके लिए छह सौ छप्पन एकड़ ज़मीन झारखंड सरकार ने जो है वो अर्जित किया है और उसके आधार पे उस छह सौ छप्पन एकड़ में बुनियादी रूप से जो है वो एक शहर विकसित करने की कोशिश की जा रही है। और इसके अंतर्गत मैं आपको बताना चाहूँगा कि जो शहर की आवश्यकताएँ हैं, खासतौर पे इंटीग्रेटेड रोड, जो सीवरेज नेटवर्क, साथ ही साथ ट्वेंटी फोर सेवन इलेक्ट्रिसिटी और पानी की जो पर्याप्त व्यवस्था 37 परसेंट एरिया को जो है वो ग्रीन स्पेस और ओपन स्पेस के रूप में रखा गया है। और साथ ही साथ ये शहर जो है वो डेढ़ लाख लोगों के लिए जो है वो सुविधाएँ जो है वो विकसित करने की कार्य योजना है। तो इसके लिए आवासीय, इंस्टीट्यूशनल, कमर्शियल, जो public, semi public, mixed use, इस तरह के लैंड यूज आइडेंटिफाई करके उन क्षेत्रों को विकसित करने की कार्य योजना है, ताकि जो भविष्य में जो शहर बनेगी, रांची स्मार्ट सिटी जो बनने की प्रक्रिया में है, वो लोगों की आकांक्षाओं और अपेक्षाओं के अनुरूप हो, उनके जीवन में जो है वो सुगमता लाए, ईज ऑफ लिविंग को जो है वो प्रमोट करे। ये रांची स्मार्ट सिटी की पूरी परिकल्पना है।
अमित जी, सबसे बड़ी बात क्या होती है ना कि जो अधिकारी होते हैं उनके सामने में कई ऐसी चुनौतियाँ आती है नई चीज़ खड़ी करने में। आपके साथ भी कुछ चुनौतियाँ आ रही होंगी, उसको जरा एक्सप्लेन करते हैं आप।
मैं इसमें स्पष्ट करना चाहूँगा कि झारखंड सरकार की जो पूरी मंशा है वो बिल्कुल स्पष्ट है कि हम लोगों के अपेक्षाओं और आकांक्षाओं के अनुरूप जो है वो रांची शहर को विकसित करना चाहते हैं। जो जो कि इसके लिए जो तैयारियां होनी चाहिए, ख़ास तौर पे जो पॉलिसी फ्रेमवर्क की बात है उसमें जो है वो झारखंड सरकार ने मुकम्मल तैयारियां की हैं। जो प्रक्रियाएं हैं उनको जो है वो बिल्कुल पारदर्शी तरीके से जो है वो विकसित की गई हैं। इसमें रांची स्मार्ट सिटी को विकसित करने के लिए जो भागीदारी सुनिश्चित की जा रही है, अभी हम लोग ई ऑक्शन की प्रक्रिया जो है वो प्रारंभ किए हैं 52 प्लॉट्स के लिए, जिसकी अंतिम तिथि 12 फरवरी है।
तो ये ये जरा ये ई ऑक्शन को थोड़ा एक्सप्लेन करते, ये क्या?
तो ये बिल्कुल बिल्कुल। मैं सबसे पहले चुनौतियों की बात की आपने, तो मैं उस पर विस्तार से पहले चर्चा करना चाहूँगा। एक तो चुनौती है कि इस स्मार्ट सिटी को डेवलप करने में सिर्फ स्मार्ट सिटी मिशन राज्य सरकार और केंद्र सरकार के प्रयास जो है वो काफ़ी नहीं है, इसमें आम लोगों की भागीदारी भी जो है वो बहुत ज़रूरी है और इस चीज़ को डिसेमिनेट करना, इसको लोगों तक पहुंचाना जो है वो एक सबसे बड़ी जो है वो चुनौती है। हम लोग इस पूरे कॉन्सेप्ट को, इस पूरे परियोजना को लेकर के विभिन्न लोगों के साथ इंटरेक्शन कर रहे हैं, उनको आमंत्रित कर रहे हैं। रांची स्मार्ट सिटी की तरफ से कई जगहों पे जो है वो कॉन्फ्रेंसेज आयोजित किए गए। हम लोगों ने स्वर्ण रेखा समिट जो है वो दिल्ली में, मुंबई में, कोलकाता में आयोजित किया। साथ ही साथ रीजनल कॉन्फ्रेंसेस भी हम लोगों ने किए हैं और तमाम जगहों पर हम लोग यही चीज़ें जो है वो प्रचारित करने की कोशिश कर रहे हैं कि ये स्मार्ट सिटी जो है वो इस लोगों की भागीदारी, जन भागीदारी बहुत ज़रूरी है। वैसे लोग जो कि इस शहर को विकसित करने में अपनी महत्वपूर्ण भूमिका निभा सकते हैं, ख़ास तौर पे रियल एस्टेट में लगने वाले जो लोग हैं, डेवलपर हैं, बिल्डर हैं, सर्विस सेक्टर में जो काम करने वाले हैं, हेल्थ में, एजुकेशन में, हॉस्पिटैलिटी सेक्टर में जो है वो काम करने वाले लोगों की इसमें भागीदारी बहुत महत्वपूर्ण है। ख़ास तौर पे वैसे समय में जब ये ग्रीन सिटी का सपना जो है वो अपना आकार ले रहा है, ऐसी स्थिति में इनकी सक्रिय भागीदारी सुनिश्चित करना हम लोगों के लिए जो है वो महत्वपूर्ण कार्य है और इस कार्य को हम लोग जो है वो बखूबी कर रहे हैं, लोगों को इंटरेक्ट कर रहे हैं। और मुझे लगता है कि आप आपका जो ये कार्यक्रम है नई बुलंदी जो है वो, इसके माध्यम से भी दर्शकों को भी जो है वो इसके बारे में पूरी जानकारी मिलेगी और वो इस ऑक्शन प्रक्रिया के भागीदार बनेंगे और जो शहर जो अपना एक आकार ले रहा है उसमें अपना भविष्य ढूँढने की कोशिश करेंगे।
कार्यक्रम
जहाँ तक आपने ई ऑक्शन प्रक्रिया के बारे में बात की, मैं बताना चाहूँगा कि ई ऑक्शन प्रक्रिया रांची स्मार्ट सिटी के द्वारा जो है वो विकसित की गई है और इसमें डिफरेंट लैंड यूज के जो भूमि चिन्हित की गई हैं उनके ऑक्शन की प्रक्रिया को पूरी तरह से पारदर्शी तरीके से जो है वो ऑक्शन करने की जो है वो कार्य जो है वो चल रहा है। जिस तरह से कोल ब्लॉक्स के आवंटन जो है वो ऑक्शन प्रक्रिया, ई ऑक्शन की प्रक्रिया से हो रहे हैं, उसी तर्ज पे रांची स्मार्ट सिटी के भूमि का आवंटन भी जो है वो इसी रूप में हो रहा है। रेसिडेंशियल लैंड्स को फ्री होल्ड के रूप में और कमर्शियल लैंड को 99 इयर्स लीज पे जो है वो उपलब्ध कराए जा रहे हैं और अन नॉन रेसिडेंशियल के लिए 99 इयर्स के लीड के लीज के प्रोविजंस रखे गए हैं। और कोई भी निवेशक, कोई भी इन्वेस्टर्स या रियल एस्टेट में काम करने वाले हों या सर्विस सेक्टर में काम करने वाले लोग हैं, वो e auction dot R S C C L dot in पर जाकर के तमाम जानकारी एकत्रित कर सकते हैं और साथ ही साथ इस ई ऑक्शन प्रक्रिया में भागीदार बन सकते हैं।
ले सकते
वो आवेदन की पूरी प्रक्रिया, स्क्रूटनी की पूरी प्रक्रिया, ई बिड की जो पूरी प्रक्रिया है वो ऑनलाइन होगी। घर बैठे कोई भी इन्वेस्टर्स इस इस प्रक्रिया का भागीदार बन सकता है और सक्सेसफुल जो बिडर्स होंगे, इन्वेस्टर्स होंगे, उनको अलॉटमेंट लेटर भी ऑनलाइन दिया जाएगा। तो कहने का मतलब है कि किसी ऑफिस में उनको भटकने की ज़रूरत नहीं है।
ज़रूरत नहीं है।
इस अगर हम कहें कि न्यू नॉर्मल जो सिचुएशन है आफ्टर कोविड, कोविड के परिस्थितियों में, तो उनको कहीं ऑफिस ऑफिस भटकने की ज़रूरत नहीं है। एक बिल्कुल बेहतर जो है वो प्लेटफॉर्म क्रिएट किया गया है जहां पर वो सारी सूचनाएं, प्रक्रियाएं पूरे पारदर्शी तरीके से हर लोगों को उपलब्ध है।
अमित जी, क्या है ना कि एक तो सबसे बड़ी बात है कि स्मार्ट सिटी स्मार्ट सिटी रांची को डेवलप किया जा रहा है। रांची में भी एक पर्टिकुलर इलाका को, एक एरिया को डेवलप किया जा रहा है। तो ये स्मार्ट सिटी से एक जनरल पब्लिक कैसे अपने आप को कोरिलेट कर पाएगा, जोड़ पाएगा, जब तक उसको कोई बेनिफिट नहीं मिलेगा? तो क्या इस स्मार्ट सिटी से सामान्य जन को लाभ है, और है तो क्या?
इसके, इसका मैं दो पार्ट में आंसर देना चाहूँगा। पहला तो जो हमारा एरिया बेस्ड डेवलपमेंट प्लान है, जो छः सौ छप्पन एकड़ ज़मीन में जो जो इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप हो रहा है और जो जो प्रोजेक्ट्स हैं उसको इम्प्लीमेंट किए जा रहे हैं, इसमें सभी वर्गों को ध्यान में रखा गया है। शहर की जब परिकल्पना की जाती है तो किसी खास वर्ग के लिए नहीं, बल्कि सभी सर्व सर्वांगीण विकास को लेकर के, समग्र विकास को लेकर के ये जो है वो पूरा फ्रेमवर्क तैयार किया गया है, मास्टर प्लान तैयार किया गया है, जिसमें इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन के लिए भी आवासीय प्रोविजंस किए गए हैं। Lower income group, middle income group, high income group एवं सुपर एच यानी कहने का मतलब समाज के सभी वर्गों का, सभी आय वर्गों का प्रतिनिधित्व जो है वो रांची स्मार्ट सिटी में रहेगा और उसके लिए सुविधाएँ जो है वो विकसित की जा रही हैं और वो सुविधाएँ विश्व स्तरीय सुविधाएँ हैं, विश्व स्तरीय मानक पर खड़ी होने वाली सुविधाएँ हैं। ये मैं आपको बताना चाहूँगा। एक ऐसे शहर की परिकल्पना जो कि एक ट्रांजिट ओरिएंटेड डेवलपमेंट के रूप में की गई है। कहीं पर भी किसी भी कॉर्नर पे अगर आप रांची स्मार्ट सिटी पे रहते हैं तो आपको 400 मीटर से ज़्यादा पैदल चलने की ज़रूरत नहीं है। वहाँ पर सार्वजनिक परिवहन के माध्यम जो है वो उपलब्ध होंगे कम्यूट करने के लिए। IT enabled सारी सुविधाएँ होंगी। खास तौर पे पर्यावरण को ध्यान में रखते हुए, जैसा मैंने बताया कि 37 percent of the land open space और ग्रीन स्पेस के रूप में किए जा रहे हैं। लतमा और नैती नदी को जो है वो पूरे के पूरे रिवर फ्रंट डेवलपमेंट का कार्यक्रम है। स्पोर्ट्स हो, अन्य चीज़ें हो, स्किल डेवलपमेंट के लिए हो, तमाम सुविधाएँ और शैक्षणिक स्वास्थ्य सुविधाएँ वहाँ पर उपलब्ध रहेंगी और integrated road with pedestrian and cycling track के साथ जो है वो उपलब्ध रहेगा। तो ये मैं कुछ बानगी है जो इंफ्रास्ट्रक्चर मानक है जो कि रांची स्मार्ट सिटी को जो है वो एक स्मार्ट सिटी के रूप में रिकॉग्नाइज करने में जो है वो काफ़ी मदद करेगा और ये अन्य राज्यों अन्य राज्यों में जो स्मार्ट सिटीज़ हैं उनके लिए भी उदाहरण प्रस्तुत करेगा।
कुछ मानकता है
दूसरी बात की कि आम लोगों को कैसे, कुछ इनिशिएटिव्स ऐसे रांची स्मार्ट सिटी की तरफ से लिए गए हैं जो जन सामान्य को, जो पैन सिटी जो है वो इम्पैक्ट क्रिएट करने वाले हैं, उन पर भी जो है वो काम किया जा रहा है। जैसे कि अगर हम बात करें नॉन मोटराइज्ड व्हीकल के रूप में हम पब्लिक बाइसिकल शेयरिंग प्रोग्राम शुरू किए गए हैं, जिसमें अभी 60 स्थानों पे 600 साइकिल्स जो है उपलब्ध कराए गए हैं और उनके माध्यम से लोग कम्यूट कर रहे हैं। आपको जानकर के खुशी होगी कि इस इन, इसके इससे एक लाख से अधिक लोग जो है वो जुड़ चुके हैं रांची वासी जो तो इस साइकिल के जो पब्लिक बाइसिकल शेयरिंग से जो तो।
इस साइकिल सिस्टम से।
अब सेकेंड फेज के कार्यक्रम जो है वो दो महीने में ही कंप्लीट होगा, जिसमें अनदर सिक्सटी जो है वो स्टेशंस और 600 साइकिल जो है वो इंट्रोड्यूस होगी। इंटेलिजेंट ट्रैफिक मैनेजमेंट सिस्टम को लेकर के यहाँ पे काम किए गए हैं, चाहे वो ट्रैफिक सिस्टम को रेगुलेट करने की बात हो, अपराध नियंत्रण की बात हो, शहर में बेहतर सर्वेलेंस की बात हो, या अन्य जो सुविधाएँ हैं उनको इंटीग्रेट करके एक जगह पे मॉनिटरिंग की बात हो, इसके लिए command control and communication centre हमारा state of the art infrastructure है वो डेवलप किया गया है और उसके माध्यम से शहर की जो है वो निगरानी और उसको रेगुलेट करने का काम किया जा रहा है। रांची स्मार्ट सिटी के मोबाइल ऐप के बारे में मैं आपको बताना चाहूँगा कि वो जन सामान्य के लिए उपलब्ध है। कोई भी जानकारी जो रांची स्मार्ट सिटी से रिलेटेड और रांची से रिलेटेड है वो जस्ट टच जो है वो दूर है और उसमें एक ऐप दिया गया है एसओएस ऐप। उसके बारे में बताना चाहूँगा। ख़ास तौर पे ये आ, किसी भी आकस्मिक परिस्थितियों में, इमरजेंसी सिचुएशन में इसका इस्तेमाल एसओएस ऐप का जो है वो इस्तेमाल किया जा सकता है। ख़ास तौर पे मैं उल्लेख करना चाहूँगा कि वुमेन सेफ्टी को लेकर के अगर कोई स्ट्रेस में है, किसी तरह की कोई परिस्थिति इस तरह की है जिसमें कोई सूचना जो है वो पहुँचाना है, तो उस एसओएस ऐप को सिर्फ बटन क्लिक करने से जो है वो पाँच सेकेंड के वीडियो के साथ वो पूरा का पूरा लोकेशन जो है वो कंट्रोल रूम में जो है वो शेयर हो जाएगा। और अगर कोई डिस्ट्रेस्ड व्यक्ति है, कोई व्यक्ति है जो कि आकस्मिक परिस्थितियों का सामना कर रहा है, चाहे वो अपराध से जुड़ा हो या स्वास्थ्य से जुड़ा हो, तो उनको जो है वो इमीडिएट सहायता जो है उपलब्ध कराई जा सकती है। रा, रांची के अंतर्गत 50 ऐसे जगह हैं जहां पर इमरजेंसी कॉल बॉक्स स्थापित किए गए हैं, जो प्रोमिनेंट जो हमारे लोकेशन है वहां पर सिर्फ एक बटन क्लिक करने से वो एक कंपोजिट जो हमारा कंट्रोल रूम है उनके साथ संपर्क स्थापित हो जाएगा और चाहे वो दुर्घटना हो, जाम हो, ट्रैफिक जाम हो या अन्य समस्याएं हो, उन तक जो है वो तुरंत जो है वो, वो सहायता पहुंचेगी। तो कहीं ना कहीं रांची स्मार्ट सिटी का जो विजन है वो ये है कि जो दैनिक जो एक्टिविटीज़ हैं, रोज़मर्रे की जो समस्याएं हैं, उनके लिए भी स्मार्ट सॉल्यूशंस लेकर के आए, ताकि लोगों के जो पूरा का पूरा जो प्रॉब्लम सॉल्विंग जो एटीट्यूड है वो रहे और एक बेहतर जो है वो स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग जो है वो मिल सके रांची वासियों
रोज़मर्रे के नहीं, कुल मिलाकर के जो स्मार्ट सिटी की प्रक्रिया है वो भले ही एक पर्टिकुलर इलाका को आप विकसित कर रहे हैं, बट पूरा का पूरा जो ये रांची शहर है वो स्मार्ट दिखेगा।
को। यस,
अमित जी, इसमें तो सारे आस्पेक्ट्स पर, सारे कोनों पर हम लोगों ने चर्चा की। सबसे बड़ी बात होती है रोज़गार। जो स्मार्ट सिटी पूरे देश भर में सौ स्मार्ट सिटी आपने बताया, जानकारी भी है, तो कुछ ऐसा है प्रत्यक्ष और परोक्ष, कुछ ऐसा ऐसी प्रक्रिया है जिसमें कुछ लोगों को रोजगार भी प्राप्त हो?
बहुत इम्पोर्टेंट प्रश्न आपने पूछा। आ, मैं बताना चाहूँगा कि रोज़गार को लेकर के असीम संभावनाएं रांची स्मार्ट सिटी में हैं। अगर मैं ये बात करूं असीम संभावना, वो क्यों? क्योंकि डेढ़ लाख लोगों की आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए एक नया शहर विकसित होने जा रहा है और यहाँ पर प्रारंभिक रूप से जो आकलन किया गया है कि इसमें चालीस हज़ार करोड़ के इन्वेस्टमेंट जो है वो होंगे, जो निजी निवेश होंगे।
सरकार ऑलरेडी जो है वो यहाँ पर निवेश कर चुकी है, चाहे विभिन्न परियोजनाओं की बात हो, कन्वेंशन सेंटर के रूप में जो सचिवालय के रूप में विकसित किया जा रहा है, अर्बन सिविक टावर है, जुपमी है, इतने बड़े इंफ्रास्ट्रक्चर क्रिएशन का काम जो है वो रांची में ऑलरेडी चल रहा है।
निवेश कर
तो विभिन्न परियोजनाओं के माध्यम से झारखंड सरकार ने बहुत बड़ी राशि जो है वो निवेश की है। निजी निवेश भी जो है वो आकर्षित करने के लिए रांची स्मार्ट सिटी काम कर रहा है और जहाँ पर डेढ़ लाख लोगों के लिए जो है वो आवासीय सुविधाएँ, ख़ास तौर पे स्वास्थ्य सुविधाएँ, शैक्षणिक सुविधाएँ विकसित करने की बात आएंगी तो ये ये निवेश जो है वो अपने आप में रोजगार के अवसर लेकर के आएंगे। अगर यहाँ पर 500 बेड के हॉस्पिटल्स जो हैं वो खुलेंगे तो निश्चित रूप से यहाँ जो डॉक्टर्स, पैरामेडिकल कर्मी, अन्य जो सपोर्टिंग स्टाफ है उनकी जो है वो रिक्वायरमेंट होगी और इन फैक्ट जो है वो हॉस्पिटल्स के निर्माण में भी जो है वो बहुत सारे जो है वो रोजगार जो है वो मिलेंगे। उसी तरह से जो है वो चाहे वो रेसिडेंशियल एरिया के निर्माण हो, चीज़ें हों, तो इससे यहाँ के इकॉनमी को एक नई ऊर्जा जो है वो मिलेगी और ये नई ऊर्जा जो है वो सिर्फ न सिर्फ रांची स्मार्ट सिटी को विकसित करने में बल्कि स्थानीय युवक युवतियों को एक बेहतर रोजगार के अवसर जो है वो प्रदान करेगी और साथ ही साथ स्पेशलाइज्ड जो है वो जो नौकरियां हो सकती हैं उनके लिए भी स्थानीय रूप से वो ज़रूरतें जो है वो उनको कहें अवसर मिलेगा कि यहाँ के लोग यहीं पर रह करके अपनी वो गुणवत्ता युक्त सेवा जो है वो लोगों को उपलब्ध करा पाएँ, जिससे उनको बेहतर जो है वो सेवा शर्त के साथ जो है वो काम करने का मौका मिलेगा। ये सारे अवसर जो है वो रांची स्मार्ट सिटी लेकर के आई हुई है।
दूसरी बात है कि डॉक्टर साहब, जब चालीस हज़ार करोड़ रुपए प्राइवेट इन्वेस्ट हो रहा है, <clears throat> सरकार इन्वेस्ट कर रही है, तो एक मार्केट भी बन रहा है जो अप्रत्यक्ष रूप से स्थानीय स्तर पर लोगों को काफ़ी रोजगार के लिए प्रेरित करेगा।
यस,
तीसरा जो है वो ये है, सबसे महत्वपूर्ण बात होती है, आपने तो इंफ्रास्ट्रक्चर की भी चर्चा कर दी, कैसे स्मार्ट दिखेगा ये शहर, आप उसके सबसे बड़े मतलब आप होते हुए देख रहे हैं तो क्या अनुभव कर रहे हैं आप? मतलब स्मार्ट सिटी बनते हुए आप देख रहे हैं, आप उसके अधिकारी हैं, आप क्या अनुभव कर रहे हैं?
ये नहीं देखिए, ये स्मार्ट सिटी को जब इम्प्लीमेंट किया जा रहा है तो उसके साथ एक ये इम्प्रेशन लेकर के कि अब जो भविष्य में जो शहर विकसित होंगे या स्मार्ट सिटी में जो कार्य होंगे उनका एक प्रभाव अन्य शहरों पर भी पड़ेगा। तो एक, एक है कि एक एग्जाम्पल सेट करना रांची स्मार्ट सिटी के लिए कि हम रांची स्मार्ट सिटी के अंतर्गत ऐसा कार्य करें कि उसी तर्ज पे हम जमशेदपुर, धनबाद, बोकारो एवं अन्य शहरों को जो है वो विकसित होते हुए देखना चाहते हैं। इसकी पृष्ठभूमि जो है वो रांची स्मार्ट सिटी जो है वो तैयार कर रही है। और अगर हम बात करें तो ग्रीनफील्ड प्रोजेक्ट होने के कारण से तमाम तरह के जो अंतर्राष्ट्रीय मानक हैं उनको रांची स्मार्ट सिटी में इंट्रोड्यूस कराना जो है वो संभव हो पा रहा है। ये अवसर लेकर के आया है रांची स्मार्ट सिटी कि हर जो सुविधाएं हैं जो विश्व स्तरीय मानकों को स्थापित करने वाली हैं उनको हम रांची स्मार्ट सिटी में इंट्रोड्यूस करें। उदाहरण के तौर पर मैं आपको बताना चाहूँगा, जैसे एनर्जी कंजम्पशन की बात है। एनर्जी कंजम्पशन के लिए जीआईएस बेस्ड सब स्टेशन का निर्माण जो है वो किया जा रहा है। पूरी तरह से अंडरग्राउंड यूटिलिटी डक्ट लेइंग के माध्यम से जो है वो की जा रही है। कोई ओवरहेड वायर की जरूरत जो है वो नहीं है। 15 परसेंट पंद्रह प्रतिशत जो शहर की रांची स्मार्ट सिटी की पावर रिक्वायरमेंट है वो रिन्यूएबल एनर्जी सोर्सेस के माध्यम से की जाएगी। तो अगर हम एनर्जी सेविंग की बात करें, जो स्मार्ट स्ट्रीट लाइट्स लगाए जा रहे हैं, जो आवश्यकता के अनुसार से उनकी जो जो इल्यूमिनेशन है वो कम या ज़्यादा हो सकता है, सेंसर बेस्ड जो होता
माने कुल मिलाकर के झारखंड के नगरों को स्मार्ट बनाने की प्रक्रिया का यह प्रथम चरण है,
मैं कह रहा हूं कि जो जो भी टेक्नोलॉजी इंट्रोड्यूस की जा रही है रांची स्मार्ट सिटी में, वो अपने आप में अंतर्राष्ट्रीय मानक स्थापित करने वाले हैं और कहीं ना कहीं हमें ये पावर सेविंग की तरफ प्रमोट करेंगे, पावर थेफ्ट को जो है वो कम, बिल्कुल खत्म कर देगा और रिन्यूएबल एनर्जी को जो है वो कर, प्रमोट करने वाला होगा।
प्रमोट कर,
अगर हम वाटर कंजम्पशन की बात करें तो सभी प्लॉट्स में एक जो है वो पोर्टेबल ड्रिंकिंग वाटर के लिए जो है वो लाइन दिया जाएगा और दूसरा पाइप जो होगा वो रिसाइकल्ड वाटर के लिए होगा। तो टू थर्ड जो है वो हमारा
यानी एनर्जी का बचत,
potable water एंड वन थर्ड जो है वो रिसाइकल्ड वाटर के जो रहेंगे, ताकि सेकेंडरी यूज के लिए, गार्डनिंग के लिए, कार वॉशिंग के लिए, अन्य चीज़ों के लिए उसका उपयोग हो सके। तो हम जो स्थानीय जो रिसोर्सेज हैं इनका कैसे हम बेहतर तरीके से प्रबंधन कर सकते हैं ताकि रिसोर्सेज पे दबाव कम हो, जो हम बेहतर सुविधाएं दे सकते हैं उसको भी जो है प्रमोट करें। ये कहीं ना कहीं एक छोटे-छोटे बदलाव की तरफ जो है वो संकेत दे रहा है। आगे आने वाले जो वो जो शहरों के विकास की जो एक नई दिशा जो है वो रांची स्मार्ट सिटी स्थापित करने वाली है।
कुल मिलाकर के जो झारखंड का जो नगरीय प्रबंधन है वो स्मार्ट बनने की प्रक्रिया में रांची ग्रीनफील्ड स्मार्ट सिटी जो है उसमें सबसे बड़ी भूमिका, यानी वो नेतृत्व कर रहा है, वो दिशा दे रहा है। <clears throat> अ, सबसे अंत में बस एक छोटी सी बात मैं आपसे जानना चाहूँगा कि आप अपनी तरफ से हमारे दर्शकों के लिए स्मार्ट सिटी के संदर्भ में क्या कहना चाहेंगे?
नहीं, रांची वासियों के लिए एक गर्व की बात है कि रांची को स्मार्ट सिटी के रूप में जो है वो चयनित किया गया है और ये हम सब के लिए बहुत प्राउड का विषय है। मैं रांची वासियों से यही अपील करूंगा कि रांची स्मार्ट सिटी को बनाने में आपकी बहुत बड़ी भूमिका है। आप आप अपने बेहतर सुझाव जो है वो Ranchi smart city corporation limited को दे सकते हैं। उन सुझावों पर निश्चित रूप से हम आगे जो विचार करेंगे।
विचार करें।
और साथ ही साथ इस पूरी प्रक्रिया में ख़ास तौर पे मैंने कहा कि लोगों की अपेक्षाओं और आकांक्षाओं के अनुरूप रांची स्मार्ट सिटी बन सके तो उससे जुड़ने की ज़रूरत है। उसके साथ जो है वो जुड़ करके उस विकास प्रक्रिया का हिस्सा बनने की ज़रूरत है, चाहे वो निवेशक के रूप में हो या स्थानीय निवासी होने के कारण से हो। और जो चीज़ें यहाँ रांची स्मार्ट सिटी में हो रही है उसको लेकर के हमारे अंदर एक गर्व की भावना हो और आगे हम लोग जो स्मार्ट वे ऑफ लिविंग है उसको प्रमोट करने के लिए कौन-कौन से ऐसे महत्वपूर्ण सुझाव हैं वो मैं आपके इस चैनल के माध्यम से आमंत्रित करता हूँ। हम लोग बहुत आशान्वित हैं कि इसमें हम बेहतर जन भागीदारी को सुनिश्चित कर पाएंगे और जानते हैं कि कोई भी प्रोजेक्ट हो, किसी भी परियोजना में अगर जन भागीदारी सुनिश्चित हो जाती है तो उससे उस परियोजना के क्रियान्वयन में की गुणवत्ता भी जो है वो काफ़ी बेहतर होती है। और ये एक रिस्पॉन्सिव एडमिनिस्ट्रेशन का भी उदाहरण है कि हम लोग लोगों के सजेशंस को जो है वो ध्यान में रखें और उस अनुरूप जो है वो अपने एक्शंस को निर्धारित करें।
बहुत बढ़िया अमित जी हमारे बीच आए, आपका बहुत बहुत आभार, धन्यवाद। स्मार्ट सिटी आदरणीय प्रधानमंत्री का स्वप्न योजना है और ये संपूर्ण देश भर में सौ स्मार्ट यानी सौ सिटियों को स्मार्ट बनाना है। रांची का जो हमारा स्मार्ट सिटी है वो ग्रीनफील्ड स्मार्ट सिटी है, जैसे आपने बताया, और ये केवल रांची का नहीं, ये एक नेतृत्व कर रहा है भविष्य का। जो रांची के जितने भी सिटी हैं, जितने भी शहर हैं, वो सब स्मार्ट होने की प्रक्रिया में आने वाले समय में होंगे। और इन्हीं बातों के साथ हम आप लोगों से विदा लेते हैं और हम फिर अगले कार्यक्रम में मिलेंगे, अगले विषय को लेकर के, अगले चिंतन और अगले बातों को लेकर के। धन्यवाद, आभार।
Thank you.